Hello everyone, welcome to learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Class7 Civics के बुक का Chapter 8, A shirt in a market. मतलब एक जो शर्ट है आप तक कैसे पहुंचती है, किस तरीके का उसमें प्रोसेस होता है, वो हम देखेंगे। इस चैप्टर में हम देखेंगे एक शर्ट की कहानी, किस तरीके से जो कॉटन है, जो रुई है वो बनती है और कैसे वो रुई से वो एक शर्ट बन जाती है। पूरी चेन देखेंगे कि मार्केट में किस तरीके से जो कॉटन बनाते हैं टू द बायर, मतलब आप लोगों तक का, आप लोगों को, मतलब जैसे कि आप कह सकते हैं कि दुकानों तक या फिर सुपर मार्केट्स तक वो शर्ट किस तरीके से पहुंचती है। बाई, बाइंग का मतलब होता है ख़रीदना, सेलिंग का मतलब होता है बेचना। बाइंग सेलिंग ये पूरी की पूरी एक चेन होती है कि भाई पहले किसान ने कॉटन उगाई, फिर उसको वीवर ने मतलब उसको धागे को कपड़ा में कन्वर्ट किया, फिर कपड़े से मतलब पूरा प्रोसेस हम इसमें देखेंगे और इससे किसका बेनिफिट होता है, किसको लॉस होता है, क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें भी हम इसमें चैप्टर में समझने की कोशिश करेंगे। तो अ कॉटन फार्मर इन कुरनूल, तो कुरनूल जो कि है एक आंध्र प्रदेश में एक जगह है। तो सपना एक छोटी फार्मर है कुरनूल में, आंध्र प्रदेश में। वो कॉटन ग्रो करती है अपने पीस ऑफ लैंड, मतलब उसकी जो ज़मीन है उस पर वो कॉटन उगाती है। जो बॉल्स, देखिए कॉटन जो होता है ना वो छोटी छोटी बॉल्स की फॉर्म में होता है, इसलिए हम उन्हें कॉटन बॉल्स कहते हैं। तो बॉल्स ऑफ कॉटन प्लांट जब वो पक जाते हैं and some have already burst, तो उसके जो प्लांट, उसके जो खेत है उसमें जो कॉटन की फसल है वो कुछ तो जो है फूल करके उग, मतलब राइप हो गए हैं, पक गए हैं और कुछ बचे हुए हैं। तो सपना जो है बिजी है पिक करने में कॉटन को, मतलब कॉटन का जो पौधा होता है उसमें से कॉटन निकालने में सपना काफ़ी बिजी है। The balls which carry the cotton in them do not burst open all at once. तो मतलब सारी के सारे जो कॉटन बॉल्स होती हैं वो एक साथ ही नहीं फूल जाती हैं, एक साथ ही नहीं निकल आती हैं, इसलिए हार्वेस्ट करने में, जो उसको बाहर निकालने में पेड़ में से थोड़ा सा टाइम लगता है, कई दिन लग जाते हैं। देखिए ये वाली जो फिगर है ना येलो में, इस तरीके की दिखती है कॉटन बॉल। तो जैसे कलेक्ट कर लेते हैं सारे के सारे वो अपनी फसल जो उनके खेत में से, तो instead of selling it in a Kurnool cotton market, तो कॉटन मार्केट में सपना नहीं उसको बेचने जाती है, सपना और उसका हस्बैंड जाते हैं एक लोकल ट्रेडर पे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब सीज़न बिगिन हुआ था ना, सीज़न जब स्टार्ट हुआ था कॉटन को उगाने का, सपना ने उधार लिया था। बोरो का मतलब होता है उधार लेना। सपना ने 2500 रुपीज़ एक ट्रेडर से, व्यापारी से, जो वहाँ का व्यापारी था उनके गांव का, उससे उधार लिया था काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पर। इंटरेस्ट रेट क्या होता है देखिए, जैसे कि मान लीजिए किसी ने, आपने किसी से उधार लिया, सपोज करिए आपने किसी से 100 रुपये उधार लिए, अगर उस पर 10% इंटरेस्ट रेट होगा ना, तो आप उसको जब इंसान को वापस करेंगे, जैसे कि हर महीने 10% है, तो हर महीने आपके 100 रुपये पे 10 रुपये एक्स्ट्रा लग जा रहे हैं। अगर आपने 6 महीने के बाद किसी पर्सन को पैसे वापस करें तो आप 160 रुपये करेंगे, 160 रुपीज़ करेंगे। तो ये चीज़ इंटरेस्ट रेट होती है मैथ्स में, मैथ्स की चीज़ है, वैसे मैंने थोड़ा सा बता दिया। तो सपना ने बोरो किए थे, उधार लिए थे पैसे 2500 रुपीज़। अब क्योंकि उसको क्या क्या खरीदना था, उसको बीज खरीदने थे कॉटन के, फर्टिलाइज़र जिससे कि उसकी कॉटन की फसल अच्छी हो, पेस्टिसाइड जैसे कीड़ों को मार सके। तो ये सारी की सारी चीज़ें उसको अपनी फसल उगाने के लिए चाहिए थी, तो उसने उधार लिया था लोकल ट्रेडर से। अब लोकल ट्रेडर से उसने उधार लिया था तो सपना ने इस बात पे एग्री करना पड़ा था सपना को कि जो अपनी फसल होगी वो उसी ट्रेडर को बेचेगी और इस वजह से वो अब मार्केट में नहीं जा सकती है और उसी व्यापारी को सपना को अपनी फसल बेचनी पड़ेगी। कल्टीवेशन जो है, जब आप कॉटन उगाते हैं तो उसमें काफ़ी सारे इनपुट्स आपको डालने पड़ते हैं, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें डालनी पड़ती है, जैसे कि fertilisers, pesticide, and the farmers have to incur heavy expenses. मतलब फर्टिलाइज़र, सीड, पेस्टिसाइड, इन सब में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आता है। अब ये सारा का सारा खर्चा तो किसान को करना पड़ता है, बट किसान के पास इतने पैसे नहीं होते हैं, इसलिए जो छोटे किसान होते हैं उनको उधार लेना पड़ता है। अब ट्रेडर का जो यार्ड है उसमें क्या है, जो यार्ड मतलब एक तरह से आप आंगन कह सकते हैं, तो वहाँ पर जो दो लोग हैं कॉटन के बैग्स को तोल रहे हैं, उसका प्राइस है फिफ्टीन हंड्रेड पर कुंटल, मतलब एक कुंटल जो कॉटन का बैग है उसका जो प्राइस है वो फिफ्टीन हंड्रेड है। और कॉटन फेचे सिक्स थाउजेंड, जो सपना की कॉटन है वो उसको उसके सिक्स थाउजेंड रुपीज़ मिले। अब ट्रेडर ने डिडक्ट कर लिए क्योंकि सपना ने टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का उधार लिया था, अब इंटरेस्ट लगा करके वो पैसा हो चुका है तीन हज़ार। अब तीन हज़ार सपना को ट्रेडर को देने हैं, तो ट्रेडर ने जब सपना की कॉटन खरीदी तो सपना को छः हज़ार रुपये ट्रेडर को देने थे, बट सपना ने ढाई हज़ार का उधार ले रखा था जिसमें पाँच सौ रुपये का इंटरेस्ट भी लग गया था। तो तीन हज़ार अब ट्रेडर ने अपने काट लिए और तीन हज़ार सपना को दे दिए, क्योंकि उसकी कॉटन के तो छः हज़ार बनते थे सपना की। अब तीन हज़ार का उधार था। ये देखिए मैथ्स आप फिलहाल ये समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा उसको पैसा सपना को ट्रेडर को पे, मतलब बहुत ही सस्ते में सपना को अपनी फसल बेचनी पड़ी थी, उधार भी अपना चुकाना पड़ा था। तो सपना देखती है कि सिर्फ तीन हज़ार रुपये वो ट्रेडर कहता है कि कॉटन जो है आजकल सस्ती बिक रही है, आप क्योंकि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कॉटन है। सपना कहती है कि उसने टॉयल किया है, मतलब बहुत ही मेहनत की है चार महीने तक इस कॉटन को उगाने के लिए। चार महीने कॉटन उगाने के बाद उसको कितने पैसे मिले, सिर्फ तीन हज़ार रुपये। अब वो कहती है कि देखो मेरी कॉटन कितनी क्लीन है, कितनी फ़ाइन है, इसलिए मेरे को लगता है कि थोड़ा बेटर प्राइस मिलना चाहिए मेरे को। बट ट्रेडर कहता है अम्मा ये जो है मैं आपको बहुत अच्छा प्राइस दे रहा हूँ, दूसरे ट्रेडर्स तो इतना भी नहीं दे रहे हैं, आप कुरनूल की मार्केट में जा कर के चेक कर सकते हैं अगर आपको बिलीव ना हो। फिर सपना कहती है कि अच्छा ठीक है भाई, आप गुस्सा मत हो, मैं कैसे आपको डाउट कर सकती हूँ, कैसे आप पे शक शक कर सकती हूँ, मैं तो बस ये सोच रही थी कि मैंने जो इतने महीनों महीनों तक मेहनत की है उसका मुझे थोड़ा अच्छा दाम मिल जाता। सपना को ये पता था उसकी फसल इस ट्रेडर ने देखिए कितने रुपए में ली है, पंद्रह सौ रुपये में, जबकि सपना को पता है कि कुरनूल के मार्केट में एक कुंटल का जो पैसा है वो एटीन हंड्रेड है, तो तीन सौ रुपये कम दे रहा था ट्रेडर उसे एक कुंटल पे। बट फिर भी उसने आगे आर्ग्यू नहीं किया क्योंकि ट्रेडर जो है काफ़ी ताकतवर इंसान है गांव का और उसको काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहना पड़ता है इस ट्रेडर पर लोन लेने के लिए, क्योंकि कई बार जब एक्सीजेंसीज आ जाती हैं, मतलब कोई मुश्किल की घड़ी या फिर एकदम से ज़रूरत पड़ जाती है, बच्चों की स्कूल की फ़ीस देनी होती है, घर में कोई बीमार हो जाता है और साल के कुछ महीनों में जब उसे कोई काम नहीं मिलता है तो वो इसी ट्रेडर से उधार लेते हैं। इसलिए जो है कई बार उनको सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए अपना घर का काम काज चलाने के लिए उधार लेना पड़ता है, इसलिए उस ट्रेडर से ये लोग बहस नहीं कर सकते थे। सपना जो है कॉटन कल्टीवेशन करके थोड़ा बहुत ही कमा पाती है, जो डेली वेज अर्नर्स होते हैं ना, जो मजदूर होते हैं, उनसे थोड़ा बहुत ही ज़्यादा सपना कमा पाती है खेती करके।